हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? एग्जाम में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। जैसा कि आपको पता है कि UPSSSC JE का 2016 में जो वैकेंसी आई थी, 2016 का जो पेपर था उसका रिजल्ट आ चुका है एंड बहुत सारे बच्चे बुलाए गए हैं जो डॉक्यूमेंटेशन के लिए बुलाए गए हैं। ठीक है, अब इसके बाद फाइनल रिजल्ट भी आएगा। तो ये आपको देखना है कि यहां पे जरा देखो कि हम एक बार बात कर लेते हैं <clears throat> कि जो कट ऑफ गई है, मतलब सबकी जो कट ऑफ है यहां पे, चाहे आपके पास ओबीसी हो, जनरल हो या फिर आपके पास ईडब्ल्यूएस है, उन सब की कट ऑफ 482 पे गई है, 482 पे गई है। ये आपका UP triple S C, UP triple S C JE 2016 वाली वैकेंसी का रिजल्ट आया है अभी। फिर आप सोच रहे होंगे सर 2018 वाला रिजल्ट कब आने वाला है, तो वो बता रहे हैं कि फैब में, फैब में आपका 2018 का भी रिजल्ट आने वाला है। तो वेरी वेरी कॉन्ग्रेचुलेशंस ऑल भाई और बहनों, ठीक है, जिनका हो गया है वो बताएंगे कमेंट सेक्शन के अंदर कि भाई कितने कितने नंबर लेके आए हैं आप, और बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं आपको बतानी है कि आपने कैसे अपनी जर्नी को अचीव किया। बहुत बड़ा यार, 2016 से अब रिजल्ट आ रहा है, तो समझ रहे हो आप कि बच्चों ने कितना लंबा स्ट्रगल झेला है इसको पास करने के लिए। तो रिजल्ट आ चुका है, सबको वेरी वेरी कॉन्ग्रेचुलेशंस। दूसरा बात करते हैं हम यहाँ पे कुछ और बात भी कर लेते हैं। मोस्ट अवेटेड चीज जो आप सबसे मुझसे पूछ रहे थे, आपके SSC JE MAINS की नई बुक जल्दी ही लॉन्च होने वाली है। ठीक है, तो मुश्किल से 26 जनवरी में हम आपके मेंस की बुक के जो पीवाईक्यू क्वेश्चंस हैं, पीवाईक्यू क्वेश्चंस हम इसके अंदर होंगे, और वो भी सब्जेक्ट वाइज, सब्जेक्ट वाइज और दूसरा topic wise. Subject wise topic wise का पढ़ने का फायदा यह होता है कि हमको पता होता है कि यदि 14 साल के मैं पेपर कर रहा हूं तो 14 साल के पेपर के अंदर मुझे समझ में आ जाएगा कि इस सब्जेक्ट से ये टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में यहां से क्वेश्चन आता है। इन सब पे काम किया गया है। ठीक है, आपने बाजार में बहुत सारी बुक देखी होंगी जो आपके पास ईयरली वाइज देखे होंगे, उसमें बहुत सारे एरर भी देखे होंगे। हमने दो बहुत सारे ईयर के क्वेश्चंस अपने हाथ से लिख के बनाए हैं, मैंने, सौरभ सर ने। इवन आपका 19 और 20 का जो पेपर है वो पूरा लिख लिख के पढ़ाया है, लिख लिख के यहाँ पे बनाया अपनी हैंड राइटिंग से, तो उसमें एरर के चांसेस काफी कम होंगे। फिर भी कोई एरर रह जाता है तो आप लिख सकते हैं। तो जल्दी आपकी आने वाली है, ये आपके टॉपर्स हैं। अगले साल आप भी, अगले साल क्या इसी साल आप भी टॉपर बनोगे, जो बच्चे अब 2022 में पेपर देने वाले हैं। ठीक है, तो एक तो आपको ये खुशखबरी देनी है कि जल्दी बुक आने वाली है, उसके लिए आप टेंशन फ्री हो जाइए। तीसरा, अब आपके पास जो बचा हुआ 1 मंथ है, इस 1 मंथ में आपको क्या करना है, कैसे काम करना है, तो मैंने बहुत अच्छा प्लान किया है। अब जैसे मुझे 2 दिन दे दो, एक वीडियो आपकी यूट्यूब पे आएगी, उसमें हम डे वाइज डे 1 से लेके और लास्ट डे 30 तक हमें क्या करना है, हम पूरा करेंगे। रोजाना हम क्वेश्चंस लेंगे और उनकी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज, और पूरा कंप्लीट किया जाएगा सिलेबस, वो हम यहां पे काम करेंगे। तो जल्दी मैं आपके यूट्यूब पे एक वीडियो बनाने के लाने वाला हूं। अभी क्या है कि थोड़ा मेंस में आपकी कॉपीज चेक करना और मेंस का जो सिलेबस बचा हुआ है उसमें सिर्फ हाईवे बचा हुआ है जो आपका मंडे से स्टार्ट होगा, उसको खत्म करने के बाद मैं जल्दी ही आपके पास यहां पे रोजाना क्वेश्चन प्रैक्टिस किया करेंगे, ठीक है। डे वन, डे टू, डे थ्री से लेकर लास्ट तक हमें ये सब कंप्लीट करना है। ओके गाइस, तो ये थी आपकी आज की वीडियो जिसमें मैं आपको बताने आया था UPSSSC का रिजल्ट, अपनी बुक के बारे में और साथ में how to crack SSC JE mains, ठीक है, और इन द वन मंथ, एक महीने के अंदर आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे काम करना है, उस सबके बारे में जानकारी दी जाएगी। कोई भी आपके कमेंट है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख देना। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।